नमस्कार दोस्तों, पंजाब के मोहाली में चंडिगर यूनिवर्सिटी की होस्टल की स्टुडेंट्स का नहाते हुए वीडियो वायरल होने के बाद सनिवार से हड़कम मचा हुआ है। होस्टल की स्टुडेंट्स का आरोप है कि MBA की एक स्टुडेंट ने बातरूम में नहाती स्टुडेंट्स का वीडियो बनाया और फिर उसे अपने शिमला में रहने वाले बॉइफ्रेंट को भीज दिया। इस कांट के बाद कई तरह के फैक्ट सामने आ रहे हैं। हाला कि इसको लेकर सभी के अपने अपने दावे हैं लेकिन उससे पहले इस पूरी गटना को अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। अंदर है तो सेफ हैं। अंदर एक लड़ क्या सेफ हैं। तब ही यह हुआ है। साथ मज़े के बाद ही गई है ना वो अंदर। उसके बाद ही हुआ है यह सब कुछ है। सोला सतंबर यानि शुकरबार को दोपर तीन बजे पांच लड़कियों ने चंडीगर यूनिवरसिटी होस्टल वाडन से सिकायत कीगी एक स्टुडेंट ने नहाते हुए वक्त उनकी वीडियो बनाई है। सिकायत के बाद जब वाडन ने वीडियो बनाने वाले इस्टुडेंट से पूछताच की तो उसने वीडियो बनाने की बात कबूली और बताया कि वो उसने वीडियो बनाकर शिमला के सन्नी को भेजी है। दिन भर यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई कारवाई नहीं हुई तो लड़कियों ने सुबा तीन वजे हंगामा शुरू कर दिया। पुलिस ने दूसरी स्टुडेंट्स के सामने ये बात कबूली कि उसने वीडियो बेजने के लिए लड़के से दवाब डाला था। उसके बाद पुलिस ने हिमाचल निवासी आरोप छात्रा और लड़के को शिमला से गरफतार कर लिया। लड़के के वीडियो एक दोस्त को भेज दिया ता फिलाल पुलिस ने उसे भी गरफतार कर लिया है। इस उनिवर्सिटी के होस्टल में चार जार से ज़्यादा स्टुडेंट्स रह रही हैं। वहीं मुख्यमंतरी भगवत मान ने उचिस तरिये जांच के आदिस दिये हैं। इसके बाद पुलिस ने एसाइटी से जांच कराने की गोशना की है। गटना के बाद साथ लड़कियों के आत्मित्या करने की कोशिश का अनुमान लगाया गया है। वहीं चंडिगर यूनिवर्सिटी के वी सी डॉक्टर आरेस बावा ने कहा है कि ये सब अफवा है। किसी भी लड़की ने ऐसा कदम उठाने की कोई कोशिश नहीं किये। उन्होंने काया है कि गटना में किसी भी लड़की को अस्पताल में बढ़ती नहीं कराया गया है। हलाकि होस्टर में कई एम्बूलेंस को आते जाते देखा गया है। फिलाल पंजाव सरकार के निर्देश पर इस मामले में कई तीन सदस्य एसाइटी का गठन किया गया है। पंजाव के डीजी पी गौरव यादव ने बताया है कि इस विसेश चांश टीम की तीन सदस्य महिला पुलिस अधकारी है। सीनियर आईपेस अधकारी कुरप्रीत कौरदेव इस एसाइटी की अद्धशता करेंगी। इस मामले में फिलाहल आरोपी लड़की समय दो को गिरफतार कर लिया गया है। चंडिकर यूनिवरसिटी की इस घटना से पूरा देश और समाज विचलित हो गया है। सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि चोरी चिपे बनाए गए ऐसा वीडियो बाइरल हुआ है। इस मामले में यूनिवरसिटी मेरेजमेंट और पुलिस की भूमिकावी मामले को दवाने वाली ज़ादा लगती है। जब चात्राओंने न्याय की कोहार लगाते हुए इसका कड़ा विरोध किया और उपर से दवा पड़ा तब जाकर पलिस हरकत में आई। इस पूरे गटना करम के तीन एहम बिंदू हैं। पहला तो लड़कियों के हॉस्टल में सुरक्षा प्रबंदों पर नए सिरे से विचार की जरूरत। दूसरा हॉस्टल में रहने वाली हर छात्रा की गतिविती पर नजर। हाला के यह बहुत कटिन काम है और तीसरा गल्स हॉस्टल की विश्वसनियता फिर से कायम करना इस गटना के बाद यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहने वाली चात्रा हॉस्टल छोड़कर चली गई हैं। वो शायद ही वापस आएं। आना चाहें तो भी उनके पेरेंट्स जो खुद भी वीतर से हिले हुए हैं। इसकी अनुमती शायद ही दें। इसी के साथ यह सवाल भी जुड़ा है कि अगर इतनी बड़ी संक्या में छात्रा होस्टल छोड़ रही हैं। तो वो बाद में रहेंगी कहां। इससे छात्राओं के रहने की नई समस्या पैदा होगी। वो एक अलग मुद्दा है। दरसल 21 सदी में मोबाइल संस्कृति अब जिस विक्रत दोर में पहुँच गई है चंडीगर कांड उसका एक चेतावनी बड़ा उधारन है। इससे यह भी पता चलता है कि आत्म केंद्रित हमारी युवा पीडि क्या सोचती है। संसकारों का अर्थ किसके लिए क्या है और उसके मनुरण्यन के तरीके क्या और कैसे हैं। वो शायद इस बात पर विचार करने के लिए भी तैयार नहीं है कि उनकी गिनौनी हरकत से पूरा समाज किस तरह से प्रभावित होता है। यही नहीं मोबाइल एडिक्शन में इस महारोग में शीलता और अश्लीलता की परदादारी भी तक्रीवन दोस्त हो चुकी है। आपका इस बारे में क्या बचा रहा है हमें कमेंट में जरूर बताएगा। इन्फरमेशन अची लगें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीए।